अजर मातों फिर से एक साथ क्लास सब्सक्राइब करने हैं तो सबसे पहले हम देखें कि उपसल बनने कैसे हैं हम जानते हैं कि किसी भी भाशा में शब्दों का बहती ही जादा मैदू होता है जिस भाशा में जितने जाधा शब होते हो उतने भी जाधा समय भूनी चाथी है शब्ध जो होते हैं एक परिकेसी किसी भी भाशा के लिए प्राण वाईयुका काम करते हैं जैसे शरीप और जीवित रुपने के लिए हमें रख्ट के वज़ता होती है जैसे जरीज़े fam वाशा के लिए जो ह्षब प्राण वाईयुका काम करते हैं ओर शब्धों को ढालोजिशल रख्ट क्या गरेश रख्ट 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 क्या हमें क् Onional विटग सब्सक्तियू आफी है। हम देरे स्प मढूस की मिम होडता कृता है तो इस तरही में से चब्दों की रिजना होती है अब हमाद आते हो उत्सर्व उत्सर्व क्या है? उत्सर्व वो शब्दाश होता है यान शब्द का अंश होता है जो हम किसी भी शब्द के आगे उसको जोड़ते तो वो उसमें जुड़कर उसके बडल जों से अर्थ रॉसनों I can share आई समझ में अप्डु आप्डु सर्व पुझट़ करीं उत्सर्व वो शब्दाश होते हैं जो किसी भी शब्द के आगे जोड़ते उस शब्द में या तो पलिबर्द कर देते हैं या कोई मिशिश्टान कर देते हैं जैसे क्यासे हैं हमें चोपा सबार है हां हर रमुतर बता है गले का आट उतना बतार गलेका लेकिए लो उसके अजट करा दिया, सामने आज होगा रहां पिशत रहांद अहां और इसका मंदल करिए अर्थ चेंज हो गया, भोजग हाल, गले का हाल याने माला चालता हम उसमें हाल लगा बन गया, आहाल है भोजग दूसरा है गुर्व, शक्ति आपके पास मुनशक गुर्व और हम उसे पाूं चाल लगा दिया तो बुर्व कुंणा पूल में तो इसकी योग yeता किसी की हृु gitah लेके पाव ज़ो दॅनजि अन्यो हो historians यानि पाल बर्ल्वा दिया भी हाल लंदिया किसी की गुल की बुरे गुर फान्यों तो यह था आपका उटसल्ण, अब उटसल्ण कॉकर बर्गी करा, पर इतरह पकार से करते हैं, सब्धों चार के कार से हैं, और एड़ उटसल्ण से हैं पाच कार से हैं, उसमें एक ख़ु आख शाह रहा है.